Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का वीडियो लेकर आ गया दोस्तों, और आप लोग के लिए सरप्राइजिंग तौर पे जो लोग आप लोग डिमांड कर रहे थे 9th standard के लिए फाइनली आ चुका है हमारा पहला हिस्ट्री का लेक्चर वीडियो। और इसमें हम बात करने वाले हैं हमारे 9th history का चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है sources of History. फाइनली आ गया यार। सातवीं का तो हमने अपलोड कर रखा है, आठवीं का भी अपलोड कर रखा है, स्टार्ट हो गया है। 9th का आ गया, 10th के लिए भी आ जाएगा, टेंशन मत लो, हर चीज हम लोग डालने वाले हैं, बस आप बने रहो हमारे साथ। तो आज हम पहला चैप्टर sources of History का हमारा पहला लेक्चर देखने वाले हैं। बहुत ही मजेदार होने वाला लेक्चर, और थोड़ा सा कोशिश करूंगा एक तरीके से जितना हो सके उतना आपको अच्छे से कंसेप्चुअल नॉलेज देने की। और साथ में आपको एक और चीज मैं बताना चाहूंगा कि हमारा जो इसके अलावा दो सब्जेक्ट्स जो है, ठीक है ना, आपका जो सोशल स्टडीज आपको कंटिन्यूस मिल जाएगा अभी, और साथ ही में आपका जो साइंस और मैथ्स सब्जेक्ट है Maharashtra Board के सिलेबस की अगर हम बात करें, ये दो सब्जेक्ट्स के जितने भी लेक्चर वीडियोस है, जितने भी चैप्टर्स के वीडियोस है, ऑलरेडी हमने बना के रखे हुए हैं, तो वो भी आप देख सकते हो। हमारे प्लेलिस्ट के अंदर बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है, तो आप जाइए, जो भी चैप्टर्स आपको पढ़ना है साइंस एंड मैथ्स सब्जेक्ट के, तो आप जाके चेक कर सकते हो। Lecture by lecture videos available है हमारे चैनल के अंदर, बस आपको प्लेलिस्ट अच्छे से चेक करना है। साथ ही में हमारा एक और चैनल है दोस्तों जिसका नाम है JR Talks, जिसमें हम करियर गाइडेंस के वीडियोस डालते हैं और साथ में कुछ इंस्पिरेशनल और मोटिवेशनल वीडियोस डालते हैं, तो उसको भी आप विजिट कर सकते हो। और बहुत सारे अच्छे से वीडियोस देखने के बाद अगर चैनल आपको पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है। इंस्टाग्राम पे अगर चाहोगे तो मुझे आप इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं, जो कि हमारा सबसे पहला चैप्टर sources of History. तो दोस्तों आपको याद होगा कि 7th standard में भी आपने एक चैप्टर पढ़ा था हिस्ट्री में, पहला चैप्टर जिसका नाम था sources of history. 8th standard में भी पहला चैप्टर जो हिस्ट्री का था वो भी था sources of History. 9th में भी आप पढ़ रहे हो दोस्तों तो पहला चैप्टर था sources of History. इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं आपका हिस्ट्री का पहला चैप्टर क्या बताता है आपको, सोर्सेज बताता है हिस्ट्री के बारे में। अब सोर्सेज क्या होता है, इसके पहले एक चीज और समझो कि जो हमारे हिस्ट्री होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। ये आपने 7th और 8th में भी पढ़ा था, लेकिन फिर भी 9th में भी आपको पढ़ना है। तो हिस्ट्री जो होता है बेसिकली तीन टाइप का होता है। एक होता है एंशिएंट हिस्ट्री, यानी कि जो एकदम पुराने जमाने में हुआ था, लाइक 9th century के पहले वाला काम, जितने भी 900 जो ईयर था ना, अभी आज हम लोग का 2021 चल रहा है, यानी 21वीं सदी चल रही है, 21st century चल रहा है। तो वैसे 9th जो सेंचुरी था उसके पहले के जितने भी घटनाएं हुई है वो हिस्ट्री जो होगा वो एंशिएंट हिस्ट्री होगा। फिर 9th century से 18th century तक जो पार्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं मिडिवल हिस्ट्री, यानी बीच के हिस्ट्री। और उसके बाद जो होता है वो होता है मॉडर्न हिस्ट्री। अब मॉडर्न हिस्ट्री में भी दो प्रकार होते हैं। एक मॉडर्न हिस्ट्री होता है आपका जस्ट इंडिपेंडेंस के पहले वाला, हम इंडिया की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, हम इंडिया के बारे में बात करेंगे क्योंकि आप इंडिया में पढ़ रहे हो ऑब्वियसली, ठीक है। तो इंडिया का नॉर्मली इंडिपेंडेंस के पहले वाला जो मॉडर्न हिस्ट्री होगा उसको बोलते हैं प्री इंडिपेंडेंस मॉडर्न हिस्ट्री, और उसके बाद वाला जो मॉडर्न हिस्ट्री होता है उसको बोलते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस मॉडर्न हिस्ट्री। अब बेसिकली जब आप 7th में थे तो आपने सॉरी, अगर मैं एकदम स्टार्ट से ही बताऊँ, आपने जो ये हिस्ट्री सब्जेक्ट है ये पढ़ना कब शुरुआत किया, और बेसिकली आपको पता लगेगा तो आपको फिफ्थ स्टैंडर्ड से ही ये सोशल स्टडी सब्जेक्ट्स आ गए थे। पहले तो ईवीएस के फॉर्म में थे, ईवीएस में होते थे, फिर प्रॉपर सिक्स स्टैंडर्ड से आपको सोशल स्टडीज देखने मिलते थे, ठीक है ना, हिस्ट्री एंड ऑल। तो आपको एक चीज समझा होगा कि जितना भी आपने सेवन स्टैंडर्ड के पहले वाला हिस्ट्री जो पढ़ा होगा वो जो हिस्ट्री था वो एंशिएंट हिस्ट्री था। फिर सेवेंथ में आपने जो पढ़ा वो था आपका मिडिवल हिस्ट्री, एट्थ में जो पढ़ा आपने वो था मॉडर्न हिस्ट्री, और अभी जो नाइन्थ स्टैंडर्ड में आप आ गए दोस्तों, ये जो हिस्ट्री आप पढ़ने वाले हो ये भी मॉडर्न हिस्ट्री ही आता है, लेकिन पोस्ट इंडिपेंडेंस, यानी इंडिपेंडेंस होने के बाद 1947 में हमें आजादी मिल गई, उसके बाद क्या क्या हिस्ट्री हुआ हमारे कंट्री के अंदर वो सब चीज हमें पढ़ना है। तो बेसिकली हिस्ट्री के अंदर जो सोर्सेज की बात करें, जो चैप्टर है हमारा sources of History जो बताता है, ये भी तीन प्रकार के होते हैं। आप सभी को पता है दोस्तों, तीन टाइप के सोर्सेस होते हैं। सबसे पहला जो सोर्स होता है दोस्तों वो होता है मटेरियल सोर्स, ठीक है ना, मटेरियल सोर्स होता है। मटेरियल सोर्स का मतलब क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू बताऊंगा, एक एक मिनट का, नॉर्मली आप सुन लो, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि ये सब चीज ऑलरेडी थोड़ा बहुत थोड़ा आपने 7th 8th standard में पढ़ा है तो आपको याद भी आ जाएगा। तो मटेरियल सोर्स मतलब ऐसे सोर्स होते हैं नॉर्मली कुछ बिल्डिंग्स, कुछ पैलेस, कुछ ऑफिसर्स के ऑफिस होते हैं, बहुत सारे ऐसे स्टैचूज होते हैं, मेमोरियल्स होते हैं, ठीक है ना। ये जो चीजें होती है ये क्या बताता है हमें, एक मटेरियल के तौर पे इंफॉर्मेशन देता है कि वाकई में ये चीज हुआ था। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बोलूं कि रानी विक्टोरिया जो थी हमारी, जो ब्रिटिश के टाइम्स की जो क्वीन थी उनकी, तो वो इंडिया में आई थी, तो कैसे आई थी, गेटवे ऑफ इंडिया के थ्रू उनका welcome किया गया था, यानी कि उनके लिए वो गेटवे ऑफ इंडिया बनाया गया था मुंबई में, पता ही आपको, ठीक है। तो वो क्या है, उनके लिए एक स्मारक है, यानी स्मारक इन the sense मतलब एक तरीके से बोल सकते हो आपने वो जो चीजें हैं वो बनाई थी उनके लिए ताकि पता चल जाए। और अगर हम लोग आज जाते हैं वो जगह पे विजिट करते हैं तो हमें एक चीज का पता क्या चलता है दोस्तों कि यार ये जो चीज है वो उनके लिए बनाई गई थी, मतलब वाकई में वो आई थी, ठीक है, करेक्ट है। तो इससे एक सबूत मिलता है। तो ये क्या एक सोर्स ऑफ हिस्ट्री हुआ, मटेरियल एक सोर्स ऑफ हिस्ट्री हुआ। वैसे एक और सोर्स माना जाता है दोस्तों, one of the most important source, जिसका नाम है दोस्तों रिटन सोर्स, ठीक है ना। रिटन सोर्स क्या होता है, अगर कुछ चीज लिखा हुआ है, अब लिखा हुआ चीज क्या हो सकता है, या तो किसी के बारे में बुक लिखा हुआ है, करेक्ट है, या तो किसी के बारे में बायोग्राफी लिखी हुई है, ऑटोबायोग्राफी लिखी हुई है, उपनिषद्स होते हैं, ठीक है ना, पोएम्स होते हैं, ऐसे बहुत सारी चीजें होती है यार, मैं क्या क्या बताऊं। तो ये जितने भी लिखित वाली जो चीजें होती है, जो लिखावट में होती है, वो होती है रिटर्न सोर्स, वो सबूत है कि यार ये सब चीज हुआ था पहले के जमाने में, ठीक है। और एक होता है तीसरा वाला सोर्स जो हम लोग का होता है दोस्तों ओरल सोर्स। ओरल नाम से पता चलता है, आप सभी का ओरल एग्जाम होता होगा, तो ओरल का मतलब होता है माउथ टू माउथ, यानी मुंह से कुछ बताया हुआ। आप मुंह से क्या बता सकते हो, या तो आप एक जनरेशन को दूसरे जनरेशन को पास कर सकते हो, यानी मैं हूं, ठीक है ना, मेरे फादर ने मेरे को कुछ चीज बताया, मैंने अपने बच्चों को बताया, वो अपने बच्चों को बताएंगे, तो ये जनरेशन बाय जनरेशन, पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहता है, तो ये हिस्ट्री पास ऑन होती रहती है। तो ये क्या होता है, ओरल पॉइंट ऑफ व्यू हो गया, यानी कि माउथ टू माउथ कम्युनिकेशन हो गया। तो ये ओरल सोर्सेज इसमें कवर हो जाते हैं। समझ में आ रहा है दोस्तों। लेकिन आज का जो हमारा वीडियो है ये बेसिकली चैप्टर जो है हमारा, ये तीनों चीज ये पूरे चैप्टर में पढ़ना है, लेकिन इसको हम लोग आराम आराम से पढ़ेंगे। आज पहला ही लेक्चर है तो हम लोग सिर्फ एक टॉपिक पढ़ेंगे, जो कि हम लोग पढ़ेंगे रिटन सोर्स के बारे में, कि लिखित जो सोर्स होता है, जो रिटन सोर्स होता है, वो एग्जैक्टली क्या होता है और इसमें क्या क्या चीजें वो टाइम पे होती थी। करेक्ट है, समझ में आ रहा है दोस्तों।
आगे बढ़े, ठीक है। अभी मैं इसको रफ कर लेता हूँ, कहाँ गया मेरा डस्टर, ओके इधर ही है। चलिए इसको मैं रफ करता हूँ और सबसे पहले आज हम लोग पढ़ेंगे, हेडिंग डाल देता हूँ मैं यहाँ पे, जो कि है हमारा रिटर्न सोर्स, ठीक है। सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे, रिटर्न सोर्स। तो रिटर्न सोर्स जैसे मैंने बता दिया, जो भी चीज लिखा हुआ होता है उसको बोलते हैं रिटर्न सोर्स। तो इसमें क्या क्या चीजें आ जाती है मैंने बताया था, फिर भी यहाँ पे जानकारी के लिए अगर मैं बता दूं, सबसे पहले इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज एक टाइम पे माना जाता है वो दोस्तों होता है न्यूज़पेपर। हर दिन आपको पता है न्यूज़पेपर आता है, आज भी आता है, लेकिन आज तो हम लोग बहुत एडवांस लेवल पे आ चुके हैं। लेकिन फिर भी अगर आप 1947 के बाद की बात करेंगे, यानी पोस्ट इंडिपेंडेंस, आजादी के बाद की बात अगर मैं करूं, तो जो भी घटनाएं होती थी, फॉर एग्जाम्पल 1947 में आजादी मिल गई, ठीक है। अब उसके बाद क्या बना, 1950 में बड़े बड़े इवेंट्स की बात करूं, 1950 में हमारा संविधान बनाया गया, बाबा साहेब अंबेडकर के हेल्प से हमने हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, ठीक है ना, कुछ नियम कानून संविधान हमारा बनाया गया। तो वो जो संविधान बनाया गया था उसके बारे में इंफॉर्मेशन कैसे दिया होगा, न्यूज़पेपर में छापा होगा, करेक्ट है, कहीं ना कहीं न्यूज़पेपर में छपा होगा, या फिर कहीं ना कहीं बहुत सारी जो इंफॉर्मेशन घटनाएं होती है कि कोई पीएम बन रहा है, कोई सीएम बन रहा है, या फिर अलग अलग चीजों का बंटवारा हो रहा है, देश का बंटवारा हो रहा है, या फिर स्टेट का बंटवारा होता है, कोई यहाँ पे कलेक्टर बन गया, तो ये सब जो चीजें खबरें होती है वो कैसे छपती है, पहले कैसे छपती होगी, क्योंकि वो जमाना ऐसा हुआ करता होगा दोस्तों कि वो टाइम पे ज्यादा से ज्यादा स्टार्ट का जो टाइम था, पोस्ट इंडिपेंडेंस पीरियड की बात करूं तो वहां पे क्या था, यहां पे एक चीज की कमी थी, क्या थी, ऑडियो विजुअल फॉर्मेट। यानी कि आज के डेट में हम वीडियोस देख लेते हैं, ऑडियो सुन लेते हैं, सीधा टीवी लगा के न्यूज चालू करके देख लिया क्या हो रहा है, हम लोग को पता चल जाता है, विद इन 5 मिनट्स हमें पता चल जाता है। लेकिन वो टाइम पे क्या होता था दोस्तों, ऑडियो विजुअल ऐसा कुछ चीजें हुआ नहीं करती थी, लेकिन धीरे धीरे आया वो जो चीज है, धीरे धीरे आया। लेकिन सबसे पहले क्या था, न्यूज़पेपर था, जिसको हम लोग प्रिंट मीडिया भी बोलते हैं, प्रिंट मीडिया, क्योंकि ये प्रिंट करके देता है। हमारा आज के डेट में हम लोग क्या बोलते हैं, मीडिया, लेकिन ये जो मीडिया जो वर्ड है ना, वो मीडिया का मतलब आज के डेट में क्या है हमारे लिए, ऑडियो वीडियो, यानी कि ऑडियो विजुअल। जैसे कि कुछ चीज देख भी रहे हम लोग, एट ए टाइम सुन भी रहे हैं, तो उसको बोलते हैं ऑडियो विजुअल मीडिया। लेकिन पहले क्या होता था, प्रिंट मीडिया होता था, और आज भी प्रिंट मीडिया जिंदा है। क्यों? क्योंकि आज भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, न्यूज देखते नहीं है, वो पढ़ते हैं, क्योंकि पढ़ने में जो है इंफॉर्मेशन मिलता है वो ज्यादा मिलता है, करेक्ट है, ये आप लोग भी एग्री करते होंगे। इसके लिए यूपीएससी वगैरह के जो एग्जाम्स प्रिपेयर करते हैं ना, वो लोग को पूछना, और मैं भी जब स्टार्ट करूंगा यूपीएससी एक टाइम होने के बाद आप लोग के लिए स्टार्ट करने वाला हूं, तो उसमें आपको मैं बताऊंगा कि किस तरह न्यूज़पेपर पढ़ा जाता है, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें हैं उसमें, मैं आपको वन बाय वन बताऊंगा। सेकंड चीज यहां पे हम लोग क्या बोल सकते हैं, न्यूज़पेपर तो आपको समझ में आ गया, रिटर्न सोर्स में आ जाता है। दूसरा चीज ये भी है, बहुत सारे रेफरेंस बुक होते हैं। रेफरेंस बुक आपको पता ही है, कुछ बुक्स लिखे जाते हैं, किताबें लिखे जाते हैं। जैसे कि आज मैं कुछ काम कर रहा हूं, फॉर एग्जाम्पल आज मैंने कुछ भी काम किया या फिर किसी चीज के लिए किया, तो मैं एक बुक लिख सकता हूं कि यार मैंने ऐसा ऐसा किया था, ताकि जो आने वाला पीढ़ी है उसको पता तो चले यार मैंने क्या किया था या फिर वो जमाने में क्या हुआ था। तो ऐसे कुछ रेफरेंसेस बुक्स वगैरह होते थे, ठीक है ना, रेफरेंस बुक हो गया। फिर अगर मैं बात करूं, कुछ डायरीज होते थे, लोग अपना अपना डायरीज लिखते थे, या फिर कुछ अलग लोग किसी के बारे में डायरीज लिखते थे, ठीक है ना। और उसमें आपके बायोग्राफीज, ऑटोबायोग्राफीज भी आ गए, ठीक है ना, बायोग्राफीज हो गए, ठीक है। साथ में ऑटोबायोग्राफी, अब सबको पता होगा कि बायोग्राफी का मतलब क्या होता है। सबसे पहले मैं बता दूं, बायोग्राफी का मतलब होता है अगर कोई इंसान किसी इंसान के बारे में कुछ चीज लिख रहा है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे महात्मा गांधी थे। अब महात्मा गांधी ने अपने जीवन में क्या क्या काम किया है, उन्होंने हमारे लिए कैसे फ्रीडम फाइट किया, हमारे लिए स्ट्रगल किया, कैसे दांडी मार्च किया, ठीक है ना, मीलों पैदल चले, ऐसा बहुत सारे काम किया है ना, तभी तो थोड़ा बहुत इंडिपेंडेंस हमें मिला है। कहीं ना कहीं महात्मा गांधी का एक बहुत बड़ा रोल था, लेकिन हमें उनको भी नहीं भूलना चाहिए जो हमारे भगत सिंह थे, चंद्रशेखर आजाद थे, ऐसे बहुत सारे सुभाष चंद्र बोस थे, उन्होंने भी अपना खून पसीना एक कर दिया था हमें आजादी दिलाने के लिए, उनको भी नहीं भूलना है। लेकिन कहीं ना कहीं महात्मा गांधी का भी रोल था। तो ये सबको मैं एग्जाम्पल के तौर पे कंसीडर करूं तो अगर मैं उनके बारे में कुछ लिखूंगा तो मैं क्या क्या लिखूंगा कि यार इन्होंने ये काम किया, इन्होंने ये काम किया, हमारे लिए इतना किया, तो वो मैं क्या लिख रहा हूं उनका, उनके बारे में अगर लिख रहा हूं तो मैं बायोग्राफी लिख रहा हूं। यानी कि हम अगर किसी और इंसान के बारे में लिखते हैं तो वो होता है उसका बायोग्राफी। लेकिन अगर मैं अपने बारे में लिख दूं, let suppose मैं rahul sir हूं, मैं अपने बारे में चलो लिखता हूं, ऐसे लिखूंगा तो नहीं, मैंने बहुत बड़ा कोई काम नहीं किया, normally just try to teach you some subjects and to आपको मैं अपने लाइफ में कुछ आगे बढ़ने के लिए हेल्प कर सकूं, बस यही मेरा एक तरीके से मेरा कोशिश रहता है, ठीक है ना। तो फॉर एग्जाम्पल चलो फ्यूचर में मैं 60-70 साल का हो गया, मुझे लगा मेरी जिंदगी बस हो गई अभी, अब मुझे अपने बारे में लिखना चाहिए कि मैंने क्या क्या काम किया ताकि जो लोग होंगे वो बुक पढ़ के इंस्पायर हो सके, ठीक है। तो अगर मैं अपने बारे में खुद से लिखूंगा कुछ भी अगर, तो वो रहेगा मेरा ऑटोबायोग्राफी। नाम में ही है ऑटो, यानी खुद का मैं बायोग्राफी लिख रहा हूं, तो ये होता है ऑटोबायोग्राफी। तो ये भी किसमें आ जाएंगे, रिटर्न सोर्स में, क्योंकि ये भी एक सबूत बता रहा है ना, लिखा हुआ सबूत है कि यार मैंने ये काम किया है, करेक्ट है। फिर ऐसे बहुत सारी चीजें होती है, अगर मैं बात करूं डॉक्यूमेंट्स होते हैं, फिर अगर मैं बात करूं पोस्टेज स्टैम्प्स होते हैं, आपको पता है ना चिट्ठी हम लोग लिखते थे, चिट्ठी, इसके बारे में चर्चा आगे भी करेंगे। चिट्ठी होता था, चिट्ठी, चिट्ठी में ना एक ऐसा छोटा सा फोटो लगता था, आपको याद होगा हमारे जमाने में, तो जब मैं आप लोग के एज का था या फिर आपसे भी छोटा था ना, तो वो जमाने में भी चिट्ठी चलती थी। मुझे याद है मेरी बड़ी बहन थी, लाइक विलेज में रहती थी और मैं शहर में रहता था, तो लाइक मेरे पेरेंट्स उनको चिट्ठी लिखते थे, वहां से चिट्ठी आता था, 7 दिन लगता था आने जाने में। तो वो चिट्ठी के लिए ना एक स्टैंप लगता था, एक स्टैंप, ठीक है ना, एक छोटा सा एक स्टैंप रहता था कागज का, उसमें अलग अलग पॉलिटिकल लीडर्स और अलग अलग चीजों की तस्वीर होती थी। आगे एक टॉपिक है मैं आपको बताऊंगा खुल के, ठीक है। तो वो स्टैंप होता था, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं स्टैंप्स होते थे, स्टैम्पेज बोलते हैं उसको, ठीक है ना, स्टैम्पेज, स्टैम्प्स बोल लो या फिर स्टैम्पेज बोल लो, एक ही बात है। तो ये सब चीज होता था, समझ लो ये बात, ठीक है। तो ये इतनी सारी चीजें दोस्तों होती थी, कभी होती थी। ये जो हमारा जस्ट हमारा जो इंडिपेंडेंस का जो दौर था 1947 के बाद का जो टाइम है दोस्तों, ये जमाने में ये सब चीजें जो है वो होती रहती थी। समझ में आ रहा है दोस्तों? ओके, तो ये सब चीज आपने समझ लिया, ये सब चीज रिटर्न सोर्स में आ जाती थी। फिर गवर्नमेंट के गैजेट्स भी होते थे, क्योंकि गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हो गया था, गवर्नमेंट आ गई थी, सरकार आ गई थी, हमारी इंडिया की सरकार बन गई थी, Jawaharlal Nehru was the first prime minister of our country. तो ये गवर्नमेंट भी अपना कुछ कागज जो है वो बनाएगी, डॉक्यूमेंट्स बनाएगी, गैजेट्स बनाएंगे। तो ऐसे बहुत सारी चीजें जो है एनसाइक्लोपीडिया अलग अलग फॉर्म में प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये सब किस में आ जाएंगे, हमारे रिटर्न सोर्स में आ जाएंगे, यानी कि लिखित चीज में लिखा हुआ सबूत है हमारे पास कि ये हिस्ट्री में ये सब चीजें हुई है। समझ में आ रहा है दोस्तों? अब बात करते हैं हमारे एक एक टॉपिक के बारे में। तो आज हम लोग पढ़ेंगे न्यूज़पेपर के बारे में सबसे पहले, ठीक है ना। रिटर्न सोर्स न्यूज़पेपर थोड़ा सा ज्यादा डिटेल में हम लोग घुसने की कोशिश करते हैं। थोड़ा न्यूज़पेपर के बारे में ध्यान से सुनो, ठीक है ना। न्यूज़पेपर के बारे में थोड़ा सा ध्यान से सुनो, हम लोग पढ़ रहे हैं अभी इसके बारे में, ठीक है। हेडिंग ये वाला है हमारा, ठीक है। हम लोग सब पढ़ेंगे, टेंशन मत लो, लेकिन बारी बारी से पढ़ेंगे, धीरे धीरे, वक्त लगता है ना दोस्तों हर एक चीज में, इतना बड़ा चैप्टर है तो टाइम लगेगा, 2 से 3 लेक्चर लगेंगे, तो हम लोग बारी बारी से ये सब चीज पढ़ेंगे। लेकिन अभी सबसे पहले आपको मैंने बता दिया कि रिटर्न सोर्स क्या होता है, ये सब चीज में कौन कौन सी चीजें आ जाती है, एक्सप्लेनेशन भी दे दिया। अब हम लोग को पढ़ना है न्यूज़पेपर प्रिंट मीडिया के बारे में। तो न्यूज़पेपर क्या है? न्यूज़पेपर से हमें अलग अलग इंफॉर्मेशन मिलती है। अब कैसे मिलती है? रिटर्न फॉर्म में मिलती है, जिसको हम लोग पढ़ते हैं, रीड करते हैं। उसके लिए भी आपको रीडिंग करना आना चाहिए। तो एक टाइम था ऐसा, लाइक 50% से ज्यादा पॉपुलेशन था जो रीड नहीं कर पाता था, ठीक है ना, रीड नहीं कर पाता था। लेकिन जैसे जैसे लिटरेसी रेट हमारे इंडिया में बढ़ा, लोग पढ़ना लिखना शुरू कर दिए, तो उनको समझ में आने लगा कि ये न्यूज़पेपर बहुत वैल्यूएबल है हमारे लिए, हमारी जिंदगी में हर दिन इंफॉर्मेशन अगर मुझे कलेक्ट करना है, if I want information regarding different different things, तो ये चीज के लिए मुझे कौन खबर देगा? कोई मुझे आके बताएगा नहीं, अरे यार ये प्राइम मिनिस्टर बन गया। बहुत कम लोग होते हैं जिनके बारे में पता होता है। आज में हम लोग डिस्कस करते हैं, आज के डेट में हम डिस्कस करते हैं यार कौन प्राइम मिनिस्टर बना, कौन क्या हुआ, देश में क्या हो रहा है, स्टॉक मार्केट में क्या हो रहा है, पिक्चर में क्या हो रहा है, सीरियल में क्या हो रहा है। बहुत सारे लोग अलग अलग चीजें डिस्कस करते हैं क्योंकि हमारे पास मीडिया अवेलेबल है, हमारे पास टीवी अवेलेबल है। लेकिन वो टाइम पे नहीं था, स्टार्टिंग के दौरान मैं बात कर रहा हूँ, स्टार्टिंग के दौरान। बाद में तो 1980s के बाद, 1990s के बाद तो सब आ गया ना, आपको पता है, वो भी चीज आएगा इसमें, लेकिन बारी बारी से आएगा, टेंशन मत लो, ठीक है। तो जो भी न्यूज़पेपर था उससे हमें क्या मिलता था दोस्तों? इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पे क्या हो रहा है, हमारे इंडिया के बाहर भी क्या हो रहा है, चाइना क्या कर रहा है, पाकिस्तान क्या कर रहा है, अमेरिका क्या कर रहा है, ये सब चीज के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता था। साथ में पॉलिटिक्स के बारे में, यार देश में क्या चल रहा है, कौन प्राइम मिनिस्टर बन रहा है, कोई चीफ मिनिस्टर बनने वाला है, आर्ट्स के बारे में, स्पोर्ट्स के बारे में, लिटरेचर के बारे में, सोशल एंड कल्चरल एक्टिविटीज के बारे में, ये सभी चीज हमें किससे पता चलेगा दोस्तों? ये न्यूज़पेपर से तो पता चलेगा ना। वो टाइम पे इमेजिन करो, वो टाइम पे सिर्फ यही एक जरिया था जिससे पता चलता था। एंड बहुत सारे लोग क्या करते थे, ये डेली खरीदते थे या फिर जो उनका जो भी प्रोसेस होगा वो टाइम पे, तो इससे उनको इन्फॉर्मेशन मिलती थी। एंड बहुत सारे ऐसे लोग थे जो डेली टू डेली ये सब इन्फॉर्मेशन अलग अलग जगह से लाते थे। ये भी सोच लो कि यार इन्फॉर्मेशन न्यूज़पेपर में छपती है तो वो न्यूज़पेपर में जो इन्फॉर्मेशन आती है वो भी कहीं ना कहीं से आती होगी, तो वो जो इन्फॉर्मेशन देते थे, ऐसे बहुत सारे अलग अलग लोग होते थे वो एक टाइम पे, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता था कि बहुत सारे अलग अलग न्यूज़ लेटर्स, अलग अलग मूवमेंट्स के बारे में, यानी क्या हो रहा है हमारे देश के अंदर, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज के वीक में क्या हुआ, एक हफ्ते में ये पॉलिटिकल पार्टीज ने क्या किया, इसने क्या किया, उसने क्या किया, तो हर एक हफ्ते का खबर भी हो गया। मंथली एंड एनुअल मैगजीन्स होते थे, जैसे आज के डेट में डेली मैगजीन्स, वीकली मैगजीन्स आते हैं, वैसे अलग अलग मैगजीन्स होते थे। एंड धीरे धीरे ये जो न्यूज़पेपर का जो फंडा था, ये न्यूज़पेपर का जो मीडिया था, प्रिंट मीडिया, ये धीरे धीरे बहुत आगे बढ़ने लगा। और कुछ कुछ न्यूज़पेपर वाले क्या करते थे, सप्लीमेंट ऐड करते थे। What do you mean by supplement? कुछ एक्स्ट्रा पेजेस ऐड करते थे अपने न्यूज़पेपर में, जिसमें वो पेजेस पे कुछ अलग से भी इंफॉर्मेशन होता था। एंड कभी कभी जो अगर मैं एक नॉर्मल सी बात करूं कि ये जो न्यूज़पेपर होते हैं, ठीक है ना, पहले जो इन्होंने शुरुआत की, ये जो न्यूज़पेपर की जो शुरुआत हुई ना, वो दोस्तों एक लैंग्वेज बेसिस पे हुई, यानी कि एक पर्टिकुलर रीजन के हिसाब से। यानी कि अगर समझ लो महाराष्ट्र है, let's suppose example के तौर पे मान रहा हूं, आप जस्ट इमेजिन करो खाली, क्योंकि देखो ये सब पूरा फंडा वही है, थियोरेटिकल चीज़ है, इसमें कोई लॉजिक नहीं है, थियोरेटिकल चीज़ है, आपको सुनना है, समझना है और याद रखना है, बस यही चीज़ है हिस्ट्री और ज्योग्राफी और सिविक्स जो भी होता है दोस्तों, ट्रस्ट में। और मैं मेरी तरफ से पूरी मेहनत कर रहा हूँ कि जितना हो सके आपको मैं थोड़ा सा अच्छे से स्टोरी फॉर्म में समझाने की कोशिश करूँ। तो let's suppose समझ लो महाराष्ट्र है, तो महाराष्ट्र में अब लैंग्वेज चलता है मराठी। तो ये जो न्यूज़पेपर की जो शुरुआत हुई थी वो अलग अलग सेक्टर्स के हिसाब से हुई थी, यानी कि अगर महाराष्ट्र में शुरुआत हुआ तो मराठी लैंग्वेज में शुरुआत हुआ होगा, ठीक है ना। अगर तमिलनाडु में शुरुआत होगा तो तमिल लैंग्वेज में, नॉर्मली आंध्र प्रदेश में तेलुगु लैंग्वेज में, ऐसे अलग अलग लैंग्वेजेस में शुरुआत होने लगे और हर एक सेक्टर्स के लोग इससे जुड़ने लगे। फिर धीरे धीरे हिंदी लेवल पे आ गया एंड ऐसे बहुत सारी चीज इसमें धीरे धीरे डेवलप होने लगे, ठीक है। और स्पेशल सप्लीमेंट्स भी होते थे, जैसे मैंने बोला एक्स्ट्रा पेज, जैसे आज के डेट में भी आप न्यूज़पेपर देखोगे तो कोई कोई न्यूज़पेपर अलग से एक एक्स्ट्रा पेजेस भी लगाते हैं जिसमें कुछ जॉब अपॉर्चुनिटीज, करियर के ऊपर या फिर बहुत सारी चीजें उसके ऊपर वो लोग डालते हैं, एक्स्ट्रा डालते हैं, ताकि जो पढ़ने वाला है उसको थोड़ा और एक्स्ट्रा नॉलेज भी मिल जाए और खबर मिल जाए, ठीक है। अब एक चीज मैंने आपको बताया दोस्तों कि ये न्यूज़पेपर जो है, ये न्यूज़पेपर कब बनता है, जब लोग अपना अपना इंफॉर्मेशन देंगे लाके, कोई कुछ दे रहा है, कोई कुछ दे रहा है, तब जाके न्यूज़पेपर में खबरें छप रही है, क्योंकि खबरें भी आनी चाहिए ना। ये न्यूज़ वाले आज जो हमें न्यूज़ दिखाते हैं, आप जो न्यूज़ देखते हो, जो भी चैनल देखते हो, वो न्यूज़ जो आती है वो हर जगह कहीं ना कहीं उनके कनेक्शंस होंगे, इसके साथ टाई अप होगा, उसके साथ टाई अप होगा, ये कुछ न्यूज़ लेके आएगा, अरे यार बिहार में ये हुआ, महाराष्ट्र में ये हुआ, हैदराबाद में ये हुआ, तो ऐसे अलग अलग जगह से अलग अलग न्यूज़ आती है, यानी कि अलग अलग लोग अलग अलग जगह से काम कर रहे होते हैं और वो आपके साथ जुड़े हुए रहते हैं। तो सेम वो टाइम पे ऐसा होता था, लेकिन बाद में क्या हो गया, जैसे जैसे चीजें आगे बढ़ने लगी, फिर क्या हो गया, एक नया डिपार्टमेंट आ गया जिसका नाम था दोस्तों पीटीआई। पीटीआई का मतलब क्या होता है दोस्तों? पीटीआई का मतलब होता है दोस्तों प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया। इसका फुल फॉर्म है, मैं लिख देता हूं यहां पे चाहिए तो, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, Press Trust of India, PTI बोलते हैं इसको, Press Trust of India. It is a department, ये एक डिपार्टमेंट था जिसमें क्या होता था, ऐसे लोग काम करते थे जो अलग अलग जगह से इंफॉर्मेशन लाते थे, अलग अलग सोर्सेज से इंफॉर्मेशन लाते थे। तो एक जगह से इंफॉर्मेशन मिलने लगी और ये जो अपना इंफॉर्मेशन था पीटीआई, ये पीटीआई अपना एक अलग से डिपार्टमेंट है। Let's suppose PTI एक अलग से डिपार्टमेंट है और इनके पास जो भी न्यूज होती थी, वो जो खबरें होती थी वो किसको देते थे, न्यूज़पेपर एजेंसी, यानी न्यूज़पेपर के जो भी चैनल होते होंगे, न्यूज़पेपर के जो भी मालिक होते होंगे, जिनका एजेंसी होता है न्यूज़पेपर का, वो न्यूज़ जो है वो इनको सप्लाई किया जाता था ताकि ये अपने पेपर में उस हिसाब से आर्टिकल फॉर्म में, एडिटोरियल के फॉर्म में छाप सके। समझ में आ रहा है? यानी कि सबसे बड़ा रोल यहां पे किसका था, पीटीआई का था। लेकिन ये बिहाइंड the scene काम करता है, किसी को पता नहीं है पीटीआई कौन है, लेकिन सबसे मेन काम कौन कर रहा है, पीटीआई कर रहा है, क्योंकि मेन इंफॉर्मेशन और खबरें कौन ला रहा है, जो न्यूज ला रहा है वो कौन ला रहा था, पीटीआई ला रहा था, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ला रहा था। तो बेसिकली ये जो है वो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया जो है, इसमें रिपोर्ट्स, फोटोग्राफ्स एंड जो आर्टिकल्स होते थे साइंटिफिक चीजों पे, तो ये जो है न्यूज़पेपर को लाके देते थे, ठीक है ना। और PTI has started online service also in 1990, मतलब 1990 में। जैसे मैंने बोला ना, ये पोस्ट इंडिपेंडेंस का टाइम है ना, तो शुरुआत में तो वो सब चीज मैनुअली होता था, यानी कि लिखित फॉर्म में ही होता था, रिटर्न सोर्स में ही होता था। लेकिन एक और चीज है कि 1990 में आने के बाद टेक्नोलॉजी आ गया, इंटरनेट सर्विस आ गया, तो ये लोग जो चीज़ है वो अपनी चीज़ों को ऑनलाइन भी कर दिया, यानी कि ऑनलाइन जो है वो न्यूज़ वगैरह सप्लाई करने लगे। और आज के डेट में तो सब ऑनलाइन ही, आपको पता ही है, ठीक है। तो ये सब चीज़ होने लगा। एंड बाद में क्या हुआ कि ये चीज़ ऑनलाइन लाने के लिए उन्होंने सैटेलाइट से कनेक्ट कर लिया अपने आप को, यानी कि आपको पता ही है कि आज के डेट में हम लोग जो न्यूज़ देखते हैं, जो सीरियल्स देखते हैं या फिर जो भी चीज़ देखते हैं, वो कहीं ना कहीं सैटेलाइट से ब्रॉडकास्ट होता है हमें, ठीक है ना। सैटेलाइट हमारे अर्थ के ऊपर है, सैटेलाइट ब्रॉडकास्ट होता है। तो सेम इसीलिए यहाँ पे पीटीआई ने क्या कर लिया था, सैटेलाइट ब्रॉडकास्ट के माध्यम से सबको ऑनलाइन न्यूज़ शेयर करना शुरू कर दिया, ठीक है ना, न्यूज़पेपर वाले के। तो आज के दिन भले ही हमारे पास न्यूज़ के चैनल्स है, हम न्यूज़ देखते हैं, सुनते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आज भी बहुत ज़्यादा लोग आज भी न्यूज़पेपर पे ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि वो हमारे लिए बहुत अच्छी चीज़ें होती है पढ़ने वाली हैबिट, ठीक है। इसके लिए ये रिटर्न सोर्स में आ जाता है। और ये जो पीटीआई जो इन्फॉर्मेशन शेयर करता है ना, उसमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन रहता है ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। तो ये जो पीटीआई था, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, भले ही ऑनलाइन हो चुका है, लेकिन फिर भी ये इन्फॉर्मेशन कौन कौन सा शेयर करते थे वो टाइम पे, हर एक चीज़ों के बारे में। और ये जो इन्फॉर्मेशन होता था, ऐसा नहीं था कि फेक इन्फॉर्मेशन, जैसे कि आज के डेट में हम लोग न्यूज़ पे कभी कभी सुनने मिलता है कि एक ऐसा पहाड़ है, जैसे मैंने अभी कुछ दिन पहले देखा तो मुझे आश्चर्य हुआ कि एक ऐसा पहाड़ है जिसमें जो पानी है ना वो उल्टा आता है, यानी कि जैसे कि नॉर्मली हमको तो पता है कि कोई भी पहाड़ है तो पानी नीचे की तरफ गिरता है because of gravity, हमें ये तो पता ही है ना, नॉर्मल सी बात है, साइंस के स्टूडेंट है यार हम भी। तो ये जब पानी जो है वो ऊपर से नीचे गिरता है, उसमें ऐसा दिखा रहा था कि एक ऐसा जगह है जहां पे पानी नीचे से ऊपर चढ़ता है, यार पॉसिबल ही नहीं है। तो वो न्यूज वाले गए थे उसको जांच पड़ताल करने के लिए, तो ऐसा ऐसा खबरें आई थी, I don't know मतलब एग्जैक्टली, लेकिन ऐसा ऐसा कुछ खबरें आई थी। बाद में पता चला कि ये खबर जो थी वो झूठी थी, ऐसे अफवाह फैला के वीडियो एडिटिंग करके डाला था किसी ने। तो यानी कि कहीं ना कहीं न्यूज़ फेक होने के भी चांसेस होते हैं। लेकिन ये जो पीटीआई था वो पीटीआई भरोसा दिलाता था कि हम जो भी खबर दे रहे हैं वो ट्रस्टेड खबर दे रहे हैं, और वो ऐसा था दोस्तों कि जिसमें ट्रस्ट बन गया था, ट्रस्ट वर्दी अपना मतलब एक तरीके से भरोसा कायम कर लिया था उन्होंने। और वो किसका किसका खबर देते थे, यूजफुल इंफॉर्मेशन भी देते थे। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल के तौर पे बात करूं, ऐसे ऐसे इंफॉर्मेशन देते थे, यहां पे मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, कि गवर्नमेंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, ठीक है, ताकि हर लोगों को इसके ऊपर भरोसा हो सके और आम लोग भी जो है बिंदास होके इन खबरों के ऊपर पढ़ सके। तो इंफॉर्मेशन जैसे कि अगर मैं बात करूं पीपल के बारे में, लोगों के बारे में, नेशनल एम्बलेम्स, हमारे देश में क्या हो रहा है, नेशनल एम्बलेम तो आपको पता है हमारा जो मेन, उसको हिंदी में I don't know क्या बोलते हैं, नेशनल एम्बलेम आप समझ पा रहे हो, ठीक है, जो शेर का जो वो होता है नेशनल एम्बलेम, स्तंभ बोलते हैं शायद, I don't know Hindi में क्या बोलते हैं, लेकिन आप देख लेना समझ जाओगे आप लोग, ठीक है। मेरा थोड़ा सा ना कन्वर्जन थोड़ा सा कमजोर है हिस्ट्री के माध्यम से, लेकिन वो थोड़ा आप लोग समझ जाओगे, इतना तो आप एफर्ट डाल सकते हो यार, मेरे लिए डाल लो, ठीक है, सर्च मार लेना नेशनल एम्बलेम क्या होता है, ठीक है। वो ही होता है आपका जो शेर की जो मूर्ति होती है ना चार साइड से चारों दिशाओं में, that is national emblem of India, ठीक है ना। फिर अगर पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में, डिफेंस में क्या हो रहा है, यानी कि देश में क्या लड़ाइयाँ, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स कैसे कर रहे हैं, ये सभी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन। और भी एजुकेशन सेक्टर, पढ़ाई में क्या चल रहा है, social welfare, family welfare, mass communication and so many things, finance, planning, agriculture, water development, water conservation, rural development, food supply, electricity supply, civil supply, road infrastructure, railway structure, हर एक चीज़ का डिटेल कहीं ना कहीं से जो भी न्यूज़ आती थी वो पीटीआई क्या करता है, न्यूज़पेपर वाले को देता है, यानी कि जो भी एजेंसी है वो उन तक यहाँ पे सप्लाई करते हैं।
क्लियर है, समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बात कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो ये बहुत ईजी है, नॉर्मल अगर बात करोगे आपको भले ही ये जो हिस्ट्री सब्जेक्ट है थोड़ा सा आपको बोरिंग लगेगा, थोड़ा थोड़ा सा, ज्यादा नहीं लगेगा दोस्तों, थोड़ा सा बोरिंग लगेगा, लेकिन मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ एक स्टोरी फॉर्म बिल्डअप करूँ जिससे आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट रहे, क्योंकि देखो नॉर्मली बहुत ज्यादा ये एक ऐसा सब्जेक्ट है थोड़ा बोर हो जाता है। मैं भी जब छोटा था तो मैं भी बोर हो जाता था यार, लेकिन कहीं ना कहीं आप अगर थोड़ा ध्यान लगा के सुनोगे ना तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और साथ में आप एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आप जब हमारा लेक्चर्स देखोगे हिस्ट्री, ज्योग्राफी या फिर किसी भी सब्जेक्ट का, साइंस और मैथ्स छोड़ के, साइंस का भी देखोगे तो कोई बात नहीं, लेकिन ये देखने के बाद आपको साथ में ना अपना टेक्स्ट बुक जो भी होगा आपके साथ में उसको रखो, क्योंकि क्या होता है कि जब आप साथ में कुछ बुक्स अपना जो भी आप फॉलो करते हो, जो भी आपके लिए बुक्स होंगे वो साथ में रखोगे तो ज़्यादा बेटर होता है समझने के लिए। तो ये चीज़ आप कर सकते हो, ठीक है ना। और नेक्स्ट अगर बात करें, ये तो चीज हमने समझ लिया न्यूज़पेपर के बारे में, हर एक चीज समझ में आया। अब एक और चीज के बारे में बताऊंगा दोस्तों, एक होता है दोस्तों स्टैम्पेज या फिर पोस्टेज भी बोलते हैं इसको, ठीक है, पोस्टेज स्टैम्प्स, इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी दूंगा मैं। ये देखो ये वाला लास्ट वाला क्या दिख रहा है यहाँ पे, पोस्टेज स्टैम्प्स। तो पोस्टेज स्टैम्प जैसे मैंने बताया आपको, क्या बताया कि यार पहले के जमाने में क्या होती थी, चिट्ठियां होती थी ऐसी, ठीक है ना, ऐसे चिट्ठियां होती थी, लेटर्स हम लिखते थे अपने प्यारे भाई बहन, माता पिता, रिलेटिव्स को चिट्ठियां लिखते थे। और वो चिट्ठी में क्या करते थे हम लोग ना, कहीं ना कहीं एक टिकट लगाते थे, वो टिकट को क्या बोलते हैं, पोस्टेज स्टैम्प बोलते हैं, हम लोग टिकट बोलते हैं उसको, ठीक है ना। तो टिकट में क्या होता था नॉर्मली, एक तरीके से आप बोल सकते हो कि वो हम जो पैसा होता था ना, वो पैसा जैसे कि आज देते आप मुझे कुछ कुरियर करना है तो हम पैसा देते थे, वहां पे हम वो चीज का स्टैम्प खरीद के, अगर 1 रुपए का है तो 1 रुपए का स्टैम्प खरीद के हम लोग क्या करते थे, इसमें चिपकाते थे ताकि वो चिट्ठी एक जगह से दूसरी जगह जा सके। अब वो स्टैम्प जो होता था उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें होती थी, जैसे कि पॉलिटिकल लीडर, कोई भी नेता की तस्वीर हो सकती है, फ्लावर्स की तस्वीर, एनिमल्स, बर्ड्स हो गई, ठीक है ना, ऐसे, और बहुत सारे ऐसे इवेंट्स हो गए, कुछ त्यौहार हो गया, इंडिपेंडेंस डे या फिर रिपब्लिक डे, ये सब चीज के बारे में कुछ ना कुछ फोटो यहाँ पे मेंशन किया रहता था एंड वो फोटो जो है इसके ऊपर चिपकाया जाता था ताकि वो जो पोस्टल सर्विस है वो हो सके। तो ये भी एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि हमारा जो रिटर्न सोर्स है ना उसी का एक पार्ट है, रिटर्न सोर्स का एक पार्ट है, जिसके वजह से हमारा लिखित जो चीज था वो जमाने में, क्योंकि वो टाइम पे फोन नहीं होता था। अब फोन वगैरह का आविष्कार कब हुआ, लाइक नॉर्मली 90s 80s 70s के आसपास हुआ, ठीक है ना। उसके पहले चिट्ठियां ही चलती थी नॉर्मली अगर मैं बात करूं। और आज भी मुझे जहां तक याद है, जब हम लोग 99 या फिर जब मैं 4 या 5 साल का छोटा था, मुझे कहीं ना कहीं छोटा सा याद आता है, वो जमाने में भी चिट्ठी होती थी, लेकिन फोन होता था, टेलीफोन हुआ करता था, लेकिन मोबाइल फोन नहीं होते। तो मोबाइल फोन का तो 2000s में आविष्कार हुआ, सब लोग मोबाइल फोन यूज करना शुरू किया। मुझे जहां तक याद है कि मैं अपना पहला फोन <laughs> 2014-15 में मैंने यूज किया है, तो जस्ट इसके पहले की बात है, यानी कि जमाना अभी बदला है, जस्ट 5, 8, 10 साल पहले बदला है ज्यादा, लेकिन पहले तो ये सब चीज हुआ करती थी। और ये जितनी भी चीजें थी वो लिखित फॉर्म में होती थी कि हम कुछ लिखेंगे, 7 दिन जाएगा, फिर रिप्लाई आएगा, फिर वो भी लिखित फॉर्म में रहेगा। तो ये जितने भी चीजें होती थी, हिस्टोरिकल चीजें जो भी हुई है या फिर हुई थी एक टाइम तक, वो सभी चीज किसमें हुई थी, रिटर्न सोर्स में हुई थी। क्लियर है दोस्तों? तो इसी के साथ हमारा ये जो पहला टॉपिक है रिटर्न सोर्स, ये होता है समाप्त, जिसमें हमने दो मेन चीज पढ़ा जो कि आपके मेंशन है आपके सिलेबस के अंदर, जो कि आपका न्यूज़पेपर प्रिंट मीडिया और हमारा पोस्टेज स्टैंप, ठीक है ना, जिसको स्टैम्पेज भी बोलते हैं।
तो उम्मीद करता हूं कि ये आपको जितने भी टॉपिक्स हमने आज कवर किए हैं और जो बेसिक कंसेप्ट के साथ मैंने जो बताने की कोशिश की है, उम्मीद करता हूं कि आपको हेल्प किया रहेगा और डेफिनेटली आपका जो कंसेप्चुअल नॉलेज है इस चीज के अंदर का, ये आपका क्लियर हो गया होगा, इतना मैं यहाँ पे आशा करता हूं। क्लियर है दोस्तों? ओके, तो बस दोस्तों आज के लिए हमारा फिर वीडियो इतना ही था। मैं नहीं चाहता कि बहुत लंबा वीडियो लेक्चर होता है, क्योंकि देखो क्या होता है कि हम कुछ कुछ चीज पढ़ने में बोर भी हो जाता है, ये सही भी बात है, होना भी चाहिए। इसके लिए मेरा जो टारगेट होता है कि मैं आपके लिए छोटे से छोटा वीडियो बना सकूं ताकि आप कम समय में ज्यादा इंफॉर्मेशन गेन कर लो यहां से, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज के लेक्चर नंबर 1 जो हमारा पहला चैप्टर का पहला लेक्चर था, ये आपको हेल्प किया रहेगा और जो भी कंसेप्चुअल नॉलेज रहेगा ये आपका यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो इसी के साथ आज का लेक्चर होता है समाप्त। लेक्चर नंबर 2 जल्द से जल्द लेके आऊंगा, जिसमें हम लोग आगे के जो सोर्सेज है, हमारा मटेरियल सोर्स और ओरल सोर्स जो बचा है उसको भी जल्द से जल्द कंप्लीट करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा आपको तो प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से करना, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग फ्यूचर में कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.